इंसान कामकाजी होता है और आजकल सारा काम होता है लाप्टॉप पर नेट्फिलिक्स लेकर यूट्यूब तक सब चलता तो लाप्टॉप पर ही है ना ये भी तो कामकाजी है लेकिन ये लाप्टॉपी कामकाज कभी कभी बड़ी दुरगटना का कारण बन जाता है एक शक्स का काम काज ही बड़ी धुरगटना का कारण बन गया वो ऐसे कि एक शक्स अपना लाप्टॉप चार्ज में लगा करके सो गया लेकिन उसके बाल जो हुआ वो भयानक था आप नहीं ही चाहेंगे कि आपके साथ ऐसा हो तो आखिर हुआ क्या राजणगर एक्स्टेंशन की रिवर हाइट सुसाइटी के साथवे फ्लोर पर रहने वाले सौफ्टवे इंजिनियर की घर में आग लग गई और जिस बिस्तर पर लाप्टॉप रखा हुआ था वो पूरी तरह से चलकर राग हो गया वो तो अच्छा हुआ कि उस कमरे में कोई था नहीं वरना क्या होता कोई सोच भी नहीं सकता दूसरे कमरे में सो रहे इंजिनियर को घटना की जानकारी सुभा साड़े आठ बजे के आसपास हुई जब धुआ उनके कमरे में फैल कर पहुचा दूए से जब परिवार का दम घुटने लगा तब नींद खुली इंजिनियर ने दूसरे कमरे में जाकर देखा तो लाप्टॉप जल रहा था बास्रोम से लॉबी के रास्ते बालकनी में जाकर शोर मचाया इसे सुनकर गार्ड ने फायर ब्रिगेट को सूचना दी फायर ब्रिगेट आई और आग उझाई इंजिनियर को सकुषन नीचे उतारा लोकल खबरे बता रही है कि सॉफ्टवे इंजिनियर का नाम राहुल कुमार है जो नौइडा की सेक्टर 22 स्थित एक नेटवरकिंग बेस्ट कमपनी में काम करते हैं साथ में पतनी रहती है जो किसी दूसरे दफतर में काम करती है वो सुभा दफतर जा चुकी थी और बताया जा रहा है कि रात में राहुल अपने लापटॉप पर काम करते हुए स्लीप मोड में उसको रख कर सो गए थी अचा अब सबसे जरूरी चीज़ बहुत बार ऐसा होता है कि हम में से कई लोग अपने लापटॉप को अपने फोन को अपने टाबलिट को चार्जिंग पे लगा करके सो जाते है और सबसे बड़ी चीज़ हम क्या करते हैं कि यह जो चार्जिंग पे हम लगाते हैं सब उस फोन है अगर आपका तो उसको बिलकुल अपने सर्याने रख लेते हैं चार्जिंग में लगाकर नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि आप भले ये सोचते हों कि गैजट बंध है लेकिन उसकी बैटरी तो काम करी रही होती है और लगातार चार्जिंग में रहने से गैजट को आग भी लग सकती है स्पेशल अगर आप सो रहे हैं और काफी घंटे बीद गए हैं तो आप कैसे कंट्रोल करेंगे उस चीज़ को या फिर चार्जिंग से कैसे निकालेंगे तो दुरगटना से बहतर है कि आप साफधानी बढ़ते हैं नमस्कार अदाब मेरा नाम है सरवत और आप देख रहे हैँ दीलललंटॉब साथ ही बेल ula किन पर क्लेक कर दीजाए तो इसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंछे हम Instagram पे भी हैं तो ऐसी और वीडियोज के लिए हमें वहाँ जरूर फॉलो करिए Thank you